नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में एक लाख सत्तर हजार से अधिक शिक्षकों की बहाली का प्रोसेस चल रहा है, परीक्षा ले लिया गया है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन बहुत जल्द शुरू होगा और 15 सितंबर के बाद से रिजल्ट देने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ आपको हम बता दें, जो मीडिया, मीडिया रिपोर्ट्स आ रही है उसके मुताबिक अक्टूबर लास्ट तक बिहार में फिर से नई शिक्षक बहाली आने की पूरी संभावना है। आपको बता दें कि ये बहाली जो है वो एक लाख से अधिक की होगी और उसे इसे जो है इस साल ही पूरा कर दिया जाएगा। सबसे पहले जो मीडिया रिपोर्ट्स आ रही है उसके अलावा मैं कुछ और जानकारी आपको दूंगा। सबसे पहले आपको हम बता दें कि शिक्षा विभाग को रिक्त पदों की जानकारी जिलों द्वारा दो दिन पहले ही भेजी गई है। जिलों से भेजी गई शिक्षक रिक्तियों को विभागीय स्तर पर समायोजित किया जा रहा है। विभागीय सूत्र बताते हैं कि सितंबर अंतिम हफ्ते या अक्टूबर के पहले सप्ताह के बीच शिक्षक नियोजन की घोषणा कर दी जाएगी। आपको बता दें कि सूत्रों के मुताबिक ये नियुक्तियां बिहार लोक सेवा आयोग ही करेगा। आगामी शिक्षक नियोजन में इसका आधार स्कूल में विभिन्न जगहों से रिक्त हुए पद होंगे। इनमें अवकाश प्राप्त शिक्षक भी शामिल हैं। मृत शिक्षकों की भी संख्या हासिल की गई है। इसके अलावा आने वाले शिक्षक नियोजन में उस पद संख्या को भी समाहित किया जाएगा जो BPSC की तरफ से किए जा रहे हैं, वर्तमान नियोजन में खाली रह जाएंगे। सर्वाधिक नियुक्तियां माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में प्रस्तावित है और इसी में सर्वाधिक रिक्त पद भी हैं। अभी भी पद खाली रह जाने की संभावना बनी हुई है। आपको हम बता दें कि जो बहाली
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, BPSC, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित Perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं BPSC परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान Perfection IAS, Kumar Tower, Boring Road, Patna.
जो बताई जा रही है कि एक लाख पैंतीस हज़ार के आसपास जो है बहाली हो जाएगी। पैंतीस हज़ार के आसपास सीट खाली रह सकते हैं और ऐसे में इन सीटों को अगली बहाली में जोड़ दिया जाएगा, यानी कि सितंबर अंतिम या अक्टूबर प्रथम सप्ताह में ऐसा कहा जा रहा है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि सूत्र बताते हैं कि BPSC को भी ये पता है कि इस साल एक और शिक्षक की बहाली लेनी है। हालांकि जब तक शिक्षा विभाग सरकार के द्वारा उनको अधियाचना नहीं भेजा जाएगा तब तक BPSC की तरफ से कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं दी जा सकती है, क्योंकि वो भर्ती कराने वाली इकाई है। लेकिन आपको हम बताएं कि जो सोर्स बताते हैं, सूत्र बता रहे हैं कि बिहार में एक लाख से अधिक शिक्षक बहाली को लेकर अक्टूबर में Notification जारी करने को लेकर कार्रवाइयाँ शुरू हो जाएंगी और सितंबर अंतिम तक अधियाचना जो है वो BPSC को भेजी जा सकती है। कहने का मतलब है कि बिहार में शिक्षक भर्ती का प्रक्रिया जो है वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रहा है और यही कारण है, जो सूत्र बताते हैं हमें कि यही कारण है कि आनन फानन में एसटीईटी 2023 की परीक्षा ली जा रही है, क्योंकि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में अभ्यर्थियों की संख्या बहुत कम थी, जिसके कारण हो सकता है कि एक लाख सत्तर हज़ार की बहाली में बहुत ज़्यादा सीट माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में खाली रह जाए। इसके अलावा भी सीटें हैं, तो उसी को पूरा करने के लिए आनन फानन में एसटीईटी 2023 का फॉर्म निकाला गया। 4 सितंबर से उसका भी परीक्षा शुरू हो रहा है और इस परीक्षा के रिजल्ट आने के तुरंत बाद ही BPSC के द्वारा फिर से Notification जारी कर दिया जाएगा और परीक्षा लेने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नवंबर दिसंबर तक परीक्षा लिया भी जा सकता है। तो ये अभी मीडिया रिपोर्ट से खबरें आ रही हैं, अब आगे क्या होगा ये भविष्य बताएगा, लेकिन इसको लेकर बताएं आपको कि खबरें बहुत सारी आ चुकी है कि दूसरा फेज का भी बहाली BPSC के द्वारा किया जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।